अब आप टीचर हैं तो क्लास के साथ अटेंडेंस, टाइम टेबल, टेस्ट वगैरह पे टाइम तो देना ही होगा ना। जरूरी नहीं है, क्योंकि टीचमिंट बनाता है आपकी क्लास को असली डिजिटल और ऑटोमेट कर देता है ये सारे काम। इसलिए तो कहते हैं कि टीचमिंट पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें टीचमिंट।
जय हिंद मेरे प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे। सो आज के वीडियो में आज हम बताने वाले हैं कि आप अपने इंडियन कोस्ट गार्ड एग्जाम को कैसे क्रैक करेंगे और मैंने कैसे क्रैक किया था, मैंने क्या पढ़ाई किया था और कैसे पढ़ाई किया था, कितने घंटे पढ़े थे, ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा ही। और साथ में मैं ये बताऊंगा कि आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये तो मैं क्लियर कर दूंगा कि भाई आप फॉर्म जब भरोगे, फॉर्म भरने से लेकर आपका ज्वाइनिंग तक क्या-क्या प्रोसीजर होने वाला है, क्योंकि ये सब चीज़ें मैं अपने खुद सेल्फ एक्सपीरियंस के बदौलत मैं आप सभी को बताऊंगा। जैसा कि आप सभी जानते हो कि मैं इंडियन कोस्ट गार्ड के एग्ज़ाम निकाला हूं और साथ में इंडियन नेवी का एग्ज़ाम निकाला हूं और I N S Chilka तक भाई मेडिकल तक की जर्नी मैं इस वीडियो में भी साझा करूंगा कुछ। सो चलिए आप सभी को फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं आपको कितना घंटे पढ़ने की आवश्यकता है। तो दोस्तों, दोस्तों पाँच से छः सब्जेक्ट हैं, कम से कम आपको पर, पर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट एक घंटे भी आप समय देते हैं तो बहुत अच्छी बात है। आप मिनिमम तो पाँच से छः घंटे पढ़ते होंगे, पाँच से छः घंटे पढ़ते हैं तो आपका एग्ज़ाम बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और भाई थोड़ी बहुत कंपटीशन जैसा कि आप देख रहे हो कि बढ़ रहा है, क्योंकि सभी कोई अवे-, अवेयर हो गया, सभी कोई पढ़ाई कर रहा है, नए नए तरीके पैटर्न्स, मतलब हर कोई अपना लाइफ को सेटल करना चाहता है, हर कोई तैयारी अच्छे से कर रहा है। तो भाई पाँच से छः घंटे आप पढ़ रहे हैं तो फिर भी ठीक है, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि इसको इंक्रीज करके सात से आठ घंटे अगर आप पढ़ाई करते हैं तो फिर बहुत ही अच्छी है। और भाई इंडियन कोस्ट गार्ड के कोई भी एग्जाम निकल जाएगा। सात से आठ घंटे एकदम दिल से पढ़ाई कीजिए, डेडिकेट होकर पढ़ाई कीजिए। जैसे मैं आपको बताऊं कि मैं कितना पढ़ता था, तो मैं जिस टाइम मैं कोस्ट गार्ड की एग्ज़ाम दिया था तो उस टाइम मैं बेसिकली मैं S S C, S S C G D के लिए पढ़ रहा था और S S C G D के लिए पढ़ रहा था, तो उसी टाइम मैंने कोस्ट गार्ड का फॉर्म भर दिया था। तो उस टाइम, अ, मैं इवन नौ से दस घंटे पढ़ता था, फिर भी मतलब, अ, मेरे लिए ये मतलब बहुत ज़्यादा हो जाता था, बर्डन हो जाता था, बट मैं छः से सात घंटे इजीली पढ़ लेता था। तो ये मतलब आप लोग इतना छः से सात घंटा कम से कम पढ़ना, ताकि आप सभी का एग्ज़ाम बिल्कुल निकल जाए। और भाई इतना तो समझ लो कि आपका एग्ज़ाम निकल जाएगा इतना पढ़ोगे तो। और किस तरीके से पढ़ना है, आप सभी लोग एक नोट्स बनाइए। नोट्स मतलब नोट्स ज़्यादा फेयर, ज़्यादा हैंड राइटिंग में नहीं बनाना है, बस आपको जल्दी जल्दी से चीज़ों को एक जगह पर लिख लेना है, ताकि मतलब वो क्विक रिवीजन एग्ज़ाम के टाइम पर आप कर सकते हो। इसलिए मैं बता रहा हूँ गाइस। और ऐसा नहीं कि आपको फेयर करना है और क्लास टीचर से सिग्नेचर कराने हैं, वो स्कूल वाली बात नहीं है, स्कूल वाली फेयर नहीं करना है, बल्कि आपको यहाँ पर इसलिए फेयर करना है ताकि आपका जो एग्ज़ाम टाइम पर, अ, जो बर्डन हो, टाइम मैनेजमेंट अच्छे से हो जाए। एग्जाम एग्जाम के टाइम सिर्फ अपना रिवीजन कीजिएगा, ना कि आप पढ़ाई कीजिएगा। सो ये नोट्स बनाते रहिए और प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज टॉपिक वाइज पढ़िए, टॉपिक वाइज पढ़िए। और टॉपिक्स कहाँ से पता चलेगा आप सभी को बता देता हूँ। Navy Pur Academy के यूट्यूब चैनल पर आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, हर एक सब्जेक्ट में कौन कौन से टॉपिक से सवाल बनेंगे इतना एग्जैक्ट बता दिया गया है और बिल्कुल वहीं से सवाल बनेंगे भी। तो भाई बात करते हैं, इस आप एग्ज़ाम अगर क्वालिफाई कर लेते हो, एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेते हो तो आगे क्या होगा? आगे होगा स्टेज टू। स्टेज टू में क्या होगा? स्टेज टू में आपका बस होगा रनिंग। रनिंग आप सभी को एटलीस्ट सबको पता ही होगा, 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी। आपको सात मिनट समय दिया जाएगा, थो, थोड़ा ज़्यादा भी मिल सकता है। और दस पुशअप्स होते हैं, पुशअप्स होते हैं, पुशअप्स की भी प्रैक्टिस कर लेना, वैसे नॉर्मली सब लोग को आता होगा पुशअप्स। और फिर ट्वेंटी स्क्वाट्स करने हैं, यानी इसको देहाती भाषा में बोला जाए तो बीस उठक बैठक करना है। तो ये कुछ फिजिकल टाइम स्टैंडर्ड है, मतलब स्टेज टू में ये सब चीज़ें होती है। और स्टेज टू में क्या होगा, एक तो आपका प्री डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, pre document verification, pre DV आप बोल सकते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी आपका मतलब ओवरऑल जो आप जब जब आप ज्वाइनिंग करने जाओगे वो सारा काम आसान हो जाएगा यहाँ पर आपका स्टेज टू में ही। Indian coast guard भाई आईसीजी जो भी ये है, मैं आपको इतना तो कह रहा हूँ कि अगर इंडिया में कोई ज़्यादा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहा है सर्विस, तो भाई हमें लगता है कि आईसीजी है भाई बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट सख्त सख्त सख्ती से होती है। और भाई मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि नेवी एमआर वाले हम लोग थे और कोस्ट गार्ड डीबी के बंदे थे, मतलब हम लोग साथ में क्वारंटाइन थे। और इतना समझ लो कि डीबी वालों का रोज़ दिन डॉक्यूमेंट चेक होता था और एमआर वालों का कभी नहीं। तो नेवी के कंपैरिजन में कोस्ट गार्ड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में काफ़ी ज़्यादा सख्त है, तो इतना समझ सकते हो। दोस्तों अगर आप स्टेज टू क्लियर कर लीजिएगा तो आपको बोल दिया जाएगा कि आप देन आप मेरिट लिस्ट का वेट करो। स्टेज थ्री के लिए आप एलिजिबल होंगे तो फिर आपको चाहिए, आपको जाना पड़ेगा फाइनल मेडिकल के लिए, मेडिकल के लिए I N S Chilka, जहां मैंने गया था। और आप भी जाओगे वहां, आप फिट होगे तो अंदर रहोगे, अनफिट होगे तो बाहर आ जाओगे। तो भाई फाइनली आप एक बार प्री मेडिकल करवा सकते हो। सपने उनके पूरे नहीं होते जिनके बाप बड़े होते हैं, सपने उनके पूरे होते हैं जो जिद पर अड़े होते हैं। मतलब आप लोग एकदम जिद पर अड़ जाइए और बिल्कुल अपना सपना पूरा करना है। और दोस्तों बस ये जो वर्दी दिख रही है नीली कलर की वर्दी जो Indian coast guard की वर्दी और ये लोगो आपके चेस्ट पर होनी चाहिए। सो एकदम बिल्कुल हमारी मतलब मैं आप सभी के साथ हूँ। और भाई जीके का जीके का पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, पाँच का मतलब ये एक मैराथन बहुत जल्द ला रहा हूँ, फिर साइंस का मैराथन लाऊंगा, रीजनिंग का मैराथन और हर एक चीज़ का मैराथन में मतलब एक एक वीडियो में एक एक चीज़ एक सब्जेक्ट ख़त्म। तो ऐसी वीडियो नहीं कि आपका टाइम पास किया जाएगा। और भाई आपको पढ़ना है तो अच्छी बुक बता दूंगा, अच्छी बुक से पढ़ाई कीजिए। और बिल्कुल कोई वास्ट सिलेबस नहीं है कि एक टीचर की आवश्यकता होगी, बशर्ते कि आप इलेवन ट्वेल्थ में जो चीज़ इलेवन ट्वेल्थ में तो काम भर पढ़े ही होंगे, तो आपके पास उतनी मैच्योरिटी है कि आप लिखे हुए बुक्स में जो भी है चीज़ें उसको समझ सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि मतलब ये तो समझ गए होंगे कि ज्वाइनिंग तक कैसे आप जाओगे, और फॉर्म तो जल्दी से भर दीजिए, फॉर्म भरा रहा है तो भाई ये चीज़ें हैं। और बात करता हूँ दोस्तों, अगर आप यहाँ तक वीडियो में बने हैं तो आपको मैं एक चीज़ की गारंटी देता हूँ कि ये आनंद भाई का वादा है, नेवीपुर से सबसे ज़्यादा सिलेक्शन होना चाहिए इस बार, और आप सभी को सिलेक्शन करके दिखाना है। आप सभी लोग हमारे सपनों को साकार करेंगे, बल्कि आप Indian Coast Guard की वर्दी ज्वाइन करेंगे। और भाई आप जब ज्वाइन करेंगे तो हमें खुशी होगी, क्योंकि हमने आपको ट्रीट किया है एज ए फौजी। तो भाई यहाँ पर आपको मेडिकल की भी मतलब वीडियोज मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट देख लेना कैसे क्या होता है, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। और भाई ये जो है आप लोग बताना कमेंट में कि हाँ इस बार आपको सिलेक्शन लेना है या नहीं, आपको टाइम पास करना है तो किसी अदर चैनल पर जाओ, वीडियोज देखो, कमेंट करो, then bye bye take care वाली बात होगी। तो भाई कोई सिलेक्शन वाली बात नहीं होगी। तो फाइनली चलिए आज की वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा लंबा हो जाएगा, बर्डन हो जाएगा। सो इस वीडियो में यहीं तक, और नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कब कैसे मैराथन लेकर आ रहा हूँ, और बिल्कुल एक टॉपिक ख़त्म। सो वैसी चीज़ें होंगी इस चैनल पर। सो चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों एक उम्मीद करूंगा कि आप लोग एक मतलब अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले, ताकि नए नए लोग जुड़ें। और सो चलिए आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। ये सब देखिए इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशनल वीडियो मैं इसलिए बताता हूँ बनाता हूँ ताकि आप सभी को मोटिवेशन मिले और आप सभी लोग एकदम तैयार हो जाइए। बिल्कुल आप लोग अपना मतलब जी जान लगा दो, आठ से नौ घंटे पढ़ने स्टार्ट कर दो गाइस, क्योंकि Indian Coast Guard मतलब एग्ज़ाम तो टफ होते जा रहा है धीरे धीरे, क्योंकि पिछली बार कटअप भाई इनिशियल कटअप डीबी वालों का साठ में पचास चला जा रहा है भाई, और जीडी वालों का पचहत्तर के करीब में लाना पड़ रहा है। तो कहने का मतलब आप लोग थोड़ा मेहनत कर दो, अभी से ही मेहनत कर दो, बस अभी से टाइम ज़्यादा नहीं है, साठ दिन और टाइम है भाई। साठ दिनों की मेहनत आपके कंधे कंधों को वर्दी दिला सकती है। आपके यहाँ नाम का टैग होगा और यहाँ Indian Coast Guard की लोगो होगी और आपके मंथली अकाउंट में तनख्वाह होगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं। सो आपको डेफिनेटली आप सोच सकते हो आपको क्या करना है, आप लोग एक बार डिसाइड कर लो और देन जुड़ना है हमारे साथ तो हमारे टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं और बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching, take care, hope you like it and love you all the guys. Thanks.